नमस्कार, Competition Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन course में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुखराज गिरी और आपके इस course में मैं डील करने वाला हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के सब्जेक्ट में। एक चीज और आपको बता दूं कि इस वीडियो में हम FTR में देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ की लोक कला संस्कृति का भाग चार, और इस भाग चार में मैंने प्रश्न उठाए हैं लोक नृत्यों और लोक गाथाओं से। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, तो मैं आपको बता दूं कि हम Competition Community की तरफ से करा रहे हैं हर संडे को ग्यारह बजे वीकली टेस्ट, जिसके लिए आपको शुक्रवार की रात तक जाके हमारे वेबसाइट पर कर लेना है रजिस्टर, ताकि आप संडे को होने वाले टेस्ट को मिस ना कर दें। तो ये अनाउंसमेंट हो जाती है यहां पर कंप्लीट, और हम आ जाते हैं प्रश्नों पे। तो पहला प्रश्न है, मुड़िया जनजाति द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य नहीं किया जाता? तो सबसे पहले प्रश्न में ये जो नहीं शब्द है इसको अंडरलाइन कर लो कि हमें यह बताना है कि कौन सा ऐसा नृत्य है जो मुड़िया जनजाति नहीं करती। पहला ऑप्शन है ककसाड़। तो ध्यान रखें, ककसाड़ नृत्य जो है यह किसके द्वारा किया जाता है? तो यह छत्तीसगढ़ में निवासरत मुड़िया जनजाति के द्वारा किया जाता है। यह एक प्रकार का पूजा नृत्य है। अब पूजा है तो भगवान भी होंगे, तो ध्यान रखें पूजा नृत्य है। तो मुड़िया जनजाति में घोटुल, जिसके बारे में आप जानते ही होंगे, और घोटुल के देवता कहा गया है किसे? लिंगोपेन को। तो ध्यान रखना, लिंगोपेन को प्रसन्न करने के लिए ही यह पूजा नृत्य है मुड़िया जनजाति का, नाम है ककसाड़। तो ककसाड़ नृत्य हमने देखा कौन करता है, तो मुड़िया जनजाति। अब दूसरा नृत्य है हुलकी पाटा। तो फिर से ध्यान रखना, यह भी एक ऐसा नृत्य जिसे कौन सी जनजाति करती है, तो मुड़िया जनजाति ही करती है हुलकी पाटा नृत्य भी। अब तीसरा नृत्य है मांदरी। तो मुड़िया जनजाति में ध्यान रखना आप लोग कि यह जो मांदरी नृत्य है यह घोटुल में किया जाने वाला प्रमुख नृत्यों में से एक है। एक और चीज बता दूं, इसका नाम ही मांदरी है। क्यों? क्योंकि इसमें जो वाद्य यंत्र इस्तेमाल होता है उसका नाम है मांदर। ठीक है, तो यह जो मांदर है इसको बजाया जाता है और इस पे डांस किया जाता है और यही डांस कहलाता है मांदरी नृत्य। तो यह भी किस जनजाति से संबंधित? तो मुड़िया जनजाति से।
अब मैं बात करूं भड़म नृत्य की, तो ध्यान रखना यह एक पुरुष प्रधान नृत्य है जिसे कि छत्तीसगढ़ की भारिया जनजाति के द्वारा किया जाता है। कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है? भारिया जनजाति के द्वारा। तो हमने यह देखा, यह जो भड़म नृत्य है यह भारिया जनजाति के द्वारा किया जाता है, मतलब इसे मुड़िया जनजाति नहीं करती, अर्थात ऑप्शन डी ही आपका सही ऑप्शन होने वाला है प्रश्न क्रमांक एक का। तो ध्यान रखें प्रश्न क्रमांक एक में सही ऑप्शन है क्या? ऑप्शन नंबर डी। अब देख लेते हैं सेकंड प्रश्न को। इसमें क्या करना है, हमें सुमेलित करना है या कॉलम्स को मैच करना है। पहले कॉलम में है जनजातियां, दूसरे में है नृत्य। तो जनजातियां हैं बैगा, कोरवा, मुड़िया और दोरला जनजाति। उसके बाद ध्यान रखना नृत्य में है दमनच, गेड़ी, पेंडुल और सैला। दमनच नृत्य के बारे में मैं आपको बताऊं, यह ऐसा नृत्य है जिसे छत्तीसगढ़ में निवासरत कोरवा जनजाति करती है। कब करती है? तो ध्यान रखना विवाह के अवसर पर करती है और इसे सबसे भयावह नृत्य कहा गया है। गेड़ी नृत्य की बात करूं तो इसे कौन करता है? तो मुड़िया जनजाति जो है छत्तीसगढ़ में निवासरत, यह करती है गेड़ी नृत्य। नाम क्यों पड़ा गेड़ी नृत्य? क्योंकि इस नृत्य को करने के लिए मुड़िया जनजाति जो है बांस के बने गेड़ी पर चढ़ती है, जिसे डिटोंग भी कहा जाता है। और इसी डिटोंग के चलते इस गेड़ी नृत्य को डिटोंग नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। अगला है पेंडुल नृत्य। तो ध्यान रखना दोरला जनजाति के द्वारा विवाह के अवसर पर यह डिटोंग नृत्य किया जाता है। और सैला जो नृत्य है, यह नृत्य कौन करता है? तो ध्यान रखना छत्तीसगढ़ की बैगा जनजाति जो है वह करती है सैला नृत्य। और इस नृत्य को कब किया जाता है? तो ध्यान रखेंगे दशहरे से लेके शीत ऋतु के बीच में यह नृत्य किया जाता है। अब अगर पेयर बना लें तो ध्यान रखना इस बैगा को मिलाना है सैला से, कोरवा से दमनच को मिलाना है, मुड़िया से गेड़ी को और दोरला से मिलाना है पेंडुल को। तो क्या पेयर बन गया? तो बन गया ए फोर, उसके बाद बना बी वन, फिर बना सी टू और बना डी थ्री। अब इसे ऑप्शन से मैच कर लें तो देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया है A four, B one, C two और डी थ्री, मतलब ऑप्शन डी जो है वह इस प्रश्न नंबर दो का होने वाला है सही उत्तर। तो यह था सेकंड क्वेश्चन। अब आ जाते हैं तीसरे प्रश्न पे। तीसरे प्रश्न पे कहा गया है बार नृत्य निम्न में से किस जनजाति के द्वारा किया जाता है। तो देखिए बार नृत्य के बारे में मैं आपको बता दूं कि यह जो नृत्य है यह कंवर जनजाति के द्वारा किया जाता है। बात आती है कब किया जाता है, तो ध्यान रखना पांच वर्षों में एक बार। पांच वर्षों में कितने बार? एक बार। कौन से महीने में? तो ध्यान रखना माघ के माह में किया जाता है, लगातार बारह दिनों तक। कितने दिनों तक? तो लगातार बारह दिनों तक किया जाता है यह बार नृत्य कंवर जनजाति के द्वारा। तो हमने क्या देखा, बार नृत्य कौन करता है? तो कंवर जनजाति। कंवर जनजाति दी है ऑप्शन सी में, इसलिए इस तीसरे प्रश्न का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी। अब आ जाते हैं चौथे प्रश्न पे। चौथे प्रश्न में दिया है बायर छत्तीसगढ़ के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो सबसे पहले जानें यह बायर क्या है। तो यह असल में है जनजातीय नृत्य। और आपको मैं बता दूं यह संबंधित किससे है? तो यह संबंधित है कृषि से। किससे संबंधित है? कृषि से संबंधित है। और इसे कौन करता है? तो ध्यान रखना सरगुजा जिले में निवासरत जो जनजाति समूह है वही जनजाति समूह करते हैं इस बायर नृत्य को। तो हमने क्या देखा, यह किस क्षेत्र में प्रसिद्ध या प्रचलित है? तो यह छत्तीसगढ़ के सरगुजा क्षेत्र में प्रचलित या प्रसिद्ध है। सरगुजा चूंकि ऑप्शन ए में दिया है, इसलिए इस प्रश्न क्रमांक चार जो है उसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए सरगुजा। अब आ जाते हैं पांचवें प्रश्न पे। तो देखिए पांचवें प्रश्न पे हमें क्या करना है, तो हमें राउत नाचा से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर करना है विचार। पहला कथन है पुरुष और महिला दोनों भाग लेते हैं। तो समझिए राउत नाचा जो है वह है छत्तीसगढ़ का एक लोक नृत्य, और इसमें मैं आपको बता दूं कि महिलाएं भाग नहीं लेती, सिर्फ और सिर्फ पुरुष भाग लेते हैं। दूसरी बात मैं यह भी बता दूं कि इस राउत नाचा में कोई गीत नहीं गाया जाता, बल्कि दोहा जो है उसे गाया जाता है। छत्तीसगढ़ी में कहते हैं दोहा पारना। तो वैसे तो बहुत सारे दोहे हैं, एक दोहा मुझे आता है उसे मैं आपको सुनाता हूं। तो दोहा है, कोलकी कोलकी बैला रेंगे, बैला सिंगमा माटी रे, ठाकुर पारा जोहारेल गेहे, फुटहा हड़ियाम बासी रे। तो इस प्रकार के अनेक सारे दोहे होते हैं जिन्हें कि गाया जाता है इस राउत नृत्य में। तो यह जो दूसरा स्टेटमेंट या कथन है, इसमें दोहा गाया जाता है, यह बिल्कुल सही है। पहला कथन गलत था क्योंकि इसमें दिया है कि महिलाएं भी भाग लेती हैं, महिलाएं इसमें बिल्कुल भाग नहीं लेती।
तीसरा कथन है, हर वर्ष बिलासपुर में राउत नाचा महोत्सव जो है उसका आयोजन किया जाता है। तो ध्यान रखना, वर्ष 1978 से ही प्रतिवर्ष बिलासपुर में राउत नाचा महोत्सव का आयोजन किया जाता है। इस वर्ष 2020 में इस राउत नाचा का यह तिरालीसवां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? तिरालीसवां संस्करण। तो यह स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही कि हर वर्ष बिलासपुर में राउत नाचा महोत्सव जो है उसका आयोजन किया जाता है। अब हमें क्या करना था, तो सही कथनों को चुनना था। तो भाई दो और जो तीन है यही ऐसे कथन है जो कि सही है। अब ऑप्शंस को देख लो, तो ऑप्शन ए में ही दिया है दो और तीन सही है, तो ऑप्शन ए जो है वह सही ऑप्शन होने वाला है इस प्रश्न क्रमांक पांच के लिए। अब अगला है छठवां प्रश्न, छत्तीसगढ़ के जनजाति नृत्य रूपों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, परब नृत्य बस्तर संभाग के आदिवासियों द्वारा किया जाता है। तो ध्यान रखना, यह जो परब नृत्य है इसे कौन करता है, तो परजा या जिसे हम धुरवा जनजाति के नाम से भी जानते हैं। और यह जो परजा और धुरवा जनजाति है यह निवासरत है कहां, तो बस्तर संभाग में। इसका यह मतलब नहीं है कि बस्तर संभाग के अलावा कहीं और यह जनजाति निवास नहीं करती। मैं बात कर रहा हूं कि जनरली जो है इनका निवास कहां पर है, तो बस्तर संभाग में। तो यह जो पहला स्टेटमेंट या कथन है कि परब नृत्य जो है बस्तर संभाग के आदिवासियों द्वारा किया जाता है, यह बिल्कुल सही। दूसरा है, सुआ नृत्य को छत्तीसगढ़ का गरबा कहा जाता है, तो बिल्कुल कहा जाता है इसे छत्तीसगढ़ का गरबा, क्योंकि गरबा की ही भांति इसमें भी तालियों को बजाकर जो है गाकर नृत्य किया जाता है। उसके अलावा यह तीसरा स्टेटमेंट है, कर्मा नृत्य में पुरुष सींगों से सजा एक मुकुट धारण करते हैं। तो ध्यान रखना, यह कर्मा नृत्य नहीं, यह कौन सा है, तो गौड़ नृत्य, जिसमें पुरुष जो हैं वह सींगों से सजा एक मुकुट धारण करते हैं। तो चूंकि कर्मा दिया है इसलिए ये जो स्टेटमेंट है ये हो गया गलत। तो सही क्या है, तो स्टेटमेंट एक सही है और स्टेटमेंट दो सही है। हमें क्या करना है, सत्य कथनों का चुनाव करना है। तो हमने चुनाव कर लिया, एक और दो सही है। और ऑप्शंस को देखें तो ऑप्शन बी जो है उसी में दिया है एक और दो। तो इस प्रकार ऑप्शन बी जो है वह है सही आंसर इस प्रश्न क्रमांक छह का।
छठवें प्रश्न के बाद आ जाते हैं किस पे, तो सातवें प्रश्न पर। निम्न में से कौन सा लोक गाथा और उनका जो विषय है वह सुमेलित नहीं है। चालू करते हैं पहले ऑप्शन डी से, बात करते हैं फुलबासन। तो यह जो लोक गाथा है इसमें रामायण को आधार लिया गया है और ध्यान रखना इसमें सीता जी जो है वह लक्ष्मण को एक फूल लाने को कहती है। तो अगर बात करें फुलबासन की तो बिल्कुल यह रामायण पर आधारित है। बात करें पंडवानी की तो आप सभी जानते हैं पंडवानी जो है वह महाभारत पर आधारित है और इसमें भीम जो है उन्हें मुख्य पात्र माना जाता है। तो ऑप्शन सी पंडवानी और महाभारत भी बिल्कुल सुमेलित है। चंदैनी की बात करें तो यह लोरिक और चंदा की प्रेम कहानी पर आधारित है। लोरिक जो है उसे अहिर जाति का कहा गया है या मैं कहूं राउत जाति का कहा गया है। लेकिन मैं बात करूं अगर भरथरी की, तो क्या भरथरी में नल दमयंती की कथा है? नहीं। तो ध्यान रखना भरथरी जो है इसमें राजा भरथरी और रानी पिंगला की कहानी है। तो इस प्रकार हम देखें तो ऑप्शन ए जो है वह सुमेलित नहीं है। और हमें प्रश्न में क्या बताना था, यही बताना था कि कौन सा ऑप्शन जो है वह सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन ए सुमेलित नहीं है, इसलिए प्रश्न क्रमांक सात जो है उसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए। अब आठवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक प्रेम कहानी नहीं है? तो अगर प्रेम गाथाओं की बात करें तो कुछ प्रमुख प्रेम गाथाएं हैं। पहला अहिमन रानी, दूसरी है रेवा रानी, तीसरी है राजा वीर सिंह की गाथा, चौथी है भरथरी और पांचवी है लोरिक चंदा। तो यह जो पांच है वह है प्रेम गाथाएं, अहिमन रानी, रेवा रानी, राजा वीर सिंह, भरथरी और लोरिक चंदा। तो देखिए रेवा रानी हमने देखा, यह प्रेम गाथा, अहिमन रानी हमने देखा प्रेम गाथा, वीर सिंह भी हमने देखा, यह भी प्रेम गाथा। ध्यान रखिए यह जो फूल कुंवर है असल में यह एक वीर गाथा है। कौन सी गाथा है? वीर गाथा है, प्रेम गाथा नहीं है।
तो इसलिए यहां पर हमें बताना था कि कौन सी प्रेम गाथा या प्रेम कहानी नहीं है। तो इस कंडीशन में सही आंसर है ऑप्शन बी फूल कुंवर, क्योंकि यह एक वीर गाथा है, प्रेम गाथा नहीं है। तो इस प्रकार प्रश्न आठ का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर बी फूल कुंवर की गाथा, जो कि एक प्रेम गाथा नहीं बल्कि एक वीर गाथा है। अगला है नौवां प्रश्न, लोरिक चंदा आमतौर पर किस समुदाय के लोगों के द्वारा गाया जाता है? तो मैंने आपको बताया था कि यह जो लोरिक है इसे हम मानते हैं कि वह राउत समुदाय का था, इसीलिए राउत समुदाय के लोग जो हैं वही लोरिक चंदा को जनरली गाते हैं या आमतौर पर गाते हैं। इसलिए इस प्रश्न क्रमांक नौ का सही आंसर होने वाला है राउत। इसको मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं कि यह जो लोरिक है इसे क्या माना जाता है, तो इसे राउत समुदाय से संबंधित माना जाता है या राउत समुदाय का था ऐसा माना जाता है। इसीलिए इसे कौन सा समुदाय ज्यादातर या आमतौर पर गाता है, तो ध्यान रखें राउत समुदाय। तो दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पंडवानी से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है तीजन बाई, उषाबाई बारले, झाड़ू राम देवांगन और देवदास बंजारे। तो सबसे पहले बात करते हैं झाड़ू राम जी देवांगन की। तो होता यह है कि झाड़ू राम जी देवांगन हैं, उनके माता पिता का देहांत जब इनकी उम्र बहुत कम रहती है तभी हो जाती है। तो देवांगन जी क्या करते हैं, देवांगन जी सबल सिंह चौहान द्वारा रचित दोहा चौपाई वाली महाभारत को पढ़ना चालू करते हैं और उसी से चालू करते हैं पंडवानी गायन। और झाड़ू राम जी देवांगन संबंधित थे वेदमती शैली से। अब झाड़ू राम जी देवांगन की एक शिष्या नाम तीजन बाई। तीजन बाई का संबंध किस शैली से? तो कपालिक शैली से। अगर शैलियों में बिल्कुल कंफ्यूजन हो तो समझ लो वेदमती मतलब वेदों का पाठन कैसे करते हैं, वेदों का पठन पाठन कैसे करेंगे, तो बैठ के करेंगे, तो ध्यान रखना वेदमती मतलब बैठ के। तो दूसरा जो बच गया मतलब ऐसी शैली जिसमें खड़े होकर, जिसमें तंबूरा लेकर हाथ में और हर चीज को तंबूरे के माध्यम से दर्शाया जाए, ऐसी शैली कहलाती है कौन सी? कपालिक शैली। तो आपने देखा होगा तीजन बाई जो है उनके हाथ में हमेशा तंबूरा रहता है और वही जो तंबूरा है उसे वह पकड़कर सभी चीजों को दर्शाती हैं और यही शैली कहलाती है कपालिक शैली। इसका यह मतलब नहीं है कि वेदमती में तंबूरा नहीं ले सकते, मैं ये बता रहा हूं कि तंबूरा का इस्तेमाल कैसे करते हैं। दूसरी बात और, कपालिक शैली में एक और फेमस पंडवानी गायक हैं जिनका नाम है उषा बाई बारले। तो इस प्रकार हमने देख लिया सभी तीजन बाई, उषाबाई बारले और झाड़ू रामजी देवांगन तीनों किससे संबंधित हैं? तो पंडवानी से संबंधित है। और ध्यान रखना देवदास बंजारे जी हैं, इनका संबंध किससे? तो ध्यान रखना यह छत्तीसगढ़ के फेमस पंथी नर्तक थे। कौन थे? पंथी नर्तक। तो हमें यहां बताना है कि कौन पंडवानी से संबंधित नहीं है। तो हमने देखा देवदास बंजारे जी का संबंध किससे नहीं है, तो पंडवानी से नहीं है, बल्कि इनका संबंध किससे है? तो पंथी से। तो इस दसवें प्रश्न का सही ऑप्शन क्या होगा? तो ऑप्शन क्रमांक डी होगा इस दसवें प्रश्न का सही उत्तर। तो इस प्रकार हमने दसों प्रश्न को कर लिया कंप्लीट। मेरा अगला वीडियो जो है यह रहने वाला है लोक कला संस्कृति का पांचवा और अंतिम वीडियो। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।